हेलो इंडिया, वल्कम टू इंडियन AI प्रोड़क्शन, मशिन लर्निंग एंट वेन प्रोजेक्ट तिल डिप्लोमेंड, पार्ट नमबर थ्री में आज हम डिसकस करने वाल है बिजनेस प्रोब्लिम, लास्ट पार्ट, पार्ट नमबर टू में हमने डिसकस कहता कि इस करने के लिए हमें क्या-क्या प्री रिक्विजिट चाहिए, तो पार्ट नमबर थ्री में आज हम डिसकस करेंगे कि भाई, बिजनेस प्रोब्लिम होता क्या है और हमारे इस प्रोजेक्ट का हमारा बिजनेस प्रोब्लिम क्या है, तो अब हमें देखते हैं हमारे मशिन लर् प्रॉब्लेम होता है वो बिजनस प्रॉब्लेम आपके कंपणी का कलाइंट एंड आपके कंपणी के साथ होता है जिहां दोस्तों जब भी आपके क्लाइंट के पास कुछ प्रॉब्लेम रहता है उस प्रॉब्लेम को वो खुद सॉल नहीं कर सकता इसलिए वो आपके पास कर科od हमें उसे profit मिलेंगा जी हा दोस्तो हमें उसे profit मिलेंगा तो business problem को जब भी आप solve करते हो तो आपको एक service great करते हो या आपको फूदक्त करते हो तो जब भी पूदक क्रैट कर捅गँ तो उसको आप prospects करेंगे customer को तो उससे आपको कुछ technical definition बतना चाहूंगा तो इसका मतलब क्या होता है कि भाई यहाँ पर जो डेटा साइंस में जो business problem है वो business problem solve कीज़ता है using data और जब आपके पास data रहता है तो उस data का इस्तमाल करके आप different algorithms का इस्तमाल करते हो और आपका जो भी problem है उसके लिए optimal solution मतलब best solution आप निकालते हो और उस solution को find करने के लिए आप mathematical model का इस्तमाल करते हो और computer science में जो भी different techniques है उस technique का आप इस्तमाल करके आप आपके business problem को solve करते हो तो यहाँ पर आप बोलोंगे भाई ये तो हमें समझ में आ चुक है कि business problem होता कै बट problem कौन से कौन से type की होते है और कौन से कौन से problem हम as a data sentence करके solve कर सकते है तो जैसे कि मान लो भाई हमारा business problem है business problem है कि आपको एक client आज चुक है आपके बास और बोल रहा है कि भाई मुझे girlfriend पटानी है मैं girlfriend पटानी की कोशिश करा हूँ लेकिन मेरे को आज तक मेरे जिन्दगे में girlfriend नहीं मिलिए तो जीहाँ दोस्तों ये business problem है बिल्कुल आप मान लो love guru हो जाते हो बहुत सारे लोगों को आप trick बताते हो कि भाई किस तरह के से girlfriend को पटाना है और उसके बाद मान लो उनकी जिवन में कोई अच्छे कासे girlfriend आती है या boyfriend आता है और उनकी जिन्दगी दोडने लगती है तो उनका जो problem था वो आपने solve कर लिया जिहा दोस्तों तो इस तरह की service आप दोंगे तो बिल्कुल आपको पैसा मिलेंगा क्योंकि आप love guru बन जाओंगे और आपके बास पैसे की बारिष हो जाएंगे जिहा दोस्तों इसी तरह के से मानलो कोई बंदा आता है और बोलता है कि भाई मेरे कुट्टी को बच्चे नहीं हो रहे obviously कुट्टी को बच्चे नहीं हो सकते न तो मानलो कुट्टी को बच्चे नहीं हो रहे तो बोल रहे कि भाई मेरे कुट्टी को बच्चे नहीं हो रहे और जो भी process करने है वो process आपने बता है और उसके बाद वो process की service आपने दे दी मालो just example की भाई कुट्टे को बच्चे करने के लिए कुछ आपको cement डालना पढ़ेंगा जो भी डालना पढ़ेंगा तो वो service आप देते हो तो उससे क्या हो रहा है उससे भी आपको revenue generate हो रहा है तो इस तरीके के जो problem है वो आप solve कर सकते हो वो आप solve कर सकते हो लेकिन भाई लेकिन यहाँ पर हमारे पास condition है हम data scientist है तो कुट्टे को बच्चे करना है वो हमारा problem नहीं है किसी बंदे की sitting करना मतलब boyfriend मिलाना या girlfriend उसको दिलाना यह हमारा problem नहीं है यह problem हम solve नहीं कर सकते हैं तो ऐसे problem आते हैं आपके जिन्दंग में यह आपका कोई client लिक्याता है उनको बोलना है दोस्तों राम राम भाई आपका problem हम solve नहीं कर सकते हैं इस problem is not under our circumstances और उस तरीके से उसको आप बोल सकते हैं कि भाई हमारे पास उसका solution है लेकिन हम आते हमारे point के उपर कि भाई कौन सा problem रहेंगा जो हम data science का इस्तमाल करके solve कर सकते हैं जैसे कि मान लोग कोई company आते हैं और बोलती हमारे पास इतना data available है इस data में से हमें insight को extract करना है इस data का इस्तमाल करके हमारे problem को solve करना है उस situation में हम क्या करेंगे उस situation में हम उस problem को solve करेंगे समझ में आ गया जब भी कोई client आता है और client बोलता कि भी रहा माई ये problem है और मान लो problem का आप पास data available है या आपको एक्स वाज़ेट रिसोर्से से data को extract करके उस problem का उप्सॉल कर सकते हो वही problem को हम data science और machine learning problem statement कहेंगे right अब यहाँ पर हम बार यह थी कि हमारे इस project का जो main problem statement क्या है तो हमारे project का जो main problem statement यह है कि predict the price of house using its multiple feature of house like size of house number of rooms like kitchen, bedroom, toilet, bathroom, location of house where is the house situated near to the beach, near to the river, near to the airport, near to the school, near to the college like this location and age of the house so when it's built and how many floors in the house like first floor, ground floor, up four or whatever floors are then type of house right it's a modern house or it's a traditional house तो यहाँ पर हमारे पास multiple feature हैंगे घर के मतलब house के और उस feature का इस्तिमाल करके हम एक house की price predict करने तो क्या यह problem हमारे data scientist का है कि नहीं बताओ मुझे क्यारी comment करके बताओ यार yes or no बताओ ओके तो आपको समझ में आ गया कि हाँ भाई हमारे पास multiple features है हमारे पास multiple variables of data available है और उसका इस्तिमाल करके basically हम house की price आराम से निकाल सकते है जी हाँ दोस्तो तो यह problem होता है data scientist का we can say it's a problem of data science, it's a business problem of data science, it's a business problem of machine learning engineer, right तो इस तरह के problem को हम solve कर सकते है और यही problem है हमारे project का तो obviously इस problem को हम क्या करए हमारे पास जो भी data science की जो technique से उसका इस्तिमाल करके हम solve कर सकते है और ऐसा problem लेकि आपका client आता है तो उनको बोलना है जी हाँ भाई हम आपका problem solve कर सकते है अब उसके बाद defend करता है भाई आपका जो client है वो data खुद वो देंगा या आपको extract करना पड़ेंगा और उसके बाद आपको optimal solution प्रोवाइड करना है और उस solution को प्रोवाइड करने के लिए जितना भी खरचाता है जो भी cost आती है वो आपकी जो भी management team रहती है और सक्वाद आपका जो technical जो leader रहता है आपके data science project का और सक्वाद principal data science रहता है यह जो बंदे रहती है वो उसके उपर काम करते है भाई वो client से कितना पैसा निकालना है आपको नहीं करना है कितना पैसा लेना है क्या करना है जो आपकी management team रहती है जो leader team रहती है जो lead वंदे रहती है वो उसके उपर काम करते है बट धान रखना है जब भी client problem लेकिया आता है तो जो company में जो management team है basically जो sales लाती है वो team पहले वो problem समझेंगी वो problem समझेंगी के बाद जो data science team रहेंगी उसको वो deliver करेंगी हमारे पास problem है customer का predict the price of house ये आपको statement देंगा उसके बाद आपकी जो data science team है वो सुचेंगी इस problem को में किस तरीक से solve करना है या कोई condition में ये भी हो सकता है कि आपका direct client रहेंगा और direct client की meeting आपकी जो data science team है project development team है उसके साथ आपकी meeting हो जाएंगी और उसके बाद आपका जो भी उसका problem है वो आपकी team note down करेंगी और note down करने के बाद उस client को बोलूँगे कि हाँ हम इस तरीके से इस प्रोब्लम को solve कर सकते है जब दोनों की deal हो जाते है क्लाइन को लगता है कि हाँ ये बंदी मेरा problem solve कर सकते और आपको लगता है कि हाँ हम client का problem solve कर सकते तो आपकी जो project की जो journey है वो यही से start होती है तो चलो दोस्तो हमारे project की journey को हम start करते है आने वाले next part में तो आने वाले next part में हम क्या करेंगे हमारे पास business problem आचुका है अब हम करेंगे data collection हमें जा से data लेना है कहा से लेना है इसके उपर हम आगे चलके बात करेंगे तो चलो दोस्तों आपको समझी में आ चुक है what is the business problem and what is the data science business problem and how to solve that तो चलो दोस्तों मिलेंगे हम next tutorial में तब तक के लिए सिकते से कहते कुछ implement करते रहो धन्यवाद करते रहो करते रहो